Welcome to our channel 4G School, a smart way of learning through technology. My English Book 3, Standard 3, Riya in the City, Part 2. Part 1 देखने के लिए आप हमारे चैनल 4G SCHOOL को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को प्रेस करते वक्त आपको तीन बेल नजर आएगी, जिसमें से सबसे ऊपर की यानी ऑल पर प्रेस करेंगे तभी आपको हमारी नोटिफिकेशन मिलेगी। इसका पहला पार्ट देखने के लिए आप उसकी प्लेलिस्ट में से देख सकते हैं या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने पार्ट 1 और Priya in the village के भी पार्ट की लिंक आपको दी है, आप वहां से उसे कंप्लीट देख सकते हैं। चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। Riya in the city part 2. Listen carefully, look into your book and say with me. गौर से सुनो, किताब में देखकर मेरे साथ साथ दोहराओ। There's a grocery shop near my house. There we buy grains, oil, salt, sugar, biscuits and many other things. Can you name them? अब Riya कह रही है कि मेरे घर के करीब भी एक ग्रॉसरी शॉप है, हम वहाँ से अनाज, तेल, नमक, शक्कर, बिस्किट्स और बहुत सारी चीज़ें खरीदते हैं। क्या आप उनके नाम बता सकते हैं? लेकिन जिस तरह हमने विलेज में ग्रॉसरी शॉप देखी थी, ये सिटी की ग्रॉसरी शॉप है, दोनों में फ़र्क है। It is just like a mall. आपने मॉल देखा है, आप जो कि सिटी में होते हैं। यहाँ पर Riya अपनी मम्मा के साथ खुद से सामान खरीद रही है और प्रिया ने गांव में किराना के दुकान के मालिक के साथ खरीदारी की थी, यानी मालिक ने उसे सामान निकाल कर दिया था। यहाँ पर ये दोनों ट्रॉली में सामान खुद ले रहे हैं। This is a type of mall. It is in the big cities. I am in standard 3. I go to school by bus. Riya कह रही है कि मैं तीसरी जमात में पढ़ती हूँ और मैं SCHOOL को बस से जाती हूँ। We learn Marathi, English, mathematics and study our environment in school. हम SCHOOL में मराठी, English, मैथमेटिक्स यानी मैथ्स, रियाजी पढ़ते हैं और माहौल का मुताला यानी इन्वायरमेंट भी पढ़ते हैं। Our English text book is called My English Book 3. हमारी English की टेक्स्ट बुक का नाम है माई English बुक 3. इस तरह से उसने यहाँ पर अपनी लाइफस्टाइल बयान की है। हमने देखा है पार्ट 1, पार्ट 2 में कि गांव और शहर की किस तरह से लाइफस्टाइल में फ़र्क होता है। बच्चियां दोनों तीसरी क्लास में हैं, लेकिन उनके सामान ख़रीदने के मकामात अलग है, उनकी SCHOOL को जाने का रास्ता अलग है, जाने का तरीक़ा अलग है, लेकिन वो जो किताब पढ़ रहे हैं वो किताब एक ही है, that is My English Book 3. Question, choose any one paragraph from pages 8 to 11, present it in the classroom. सफ़ा आठ तक ग्यारह से किसी एक हिस्से का इंतखाब करो, जमात में इस हिस्से को ज़बानी सुनाओ। So this is your today's homework to please you Recite all these paragraphs. आपको ये याद करना है और जो आपको याद हो जाए उसे आप सुनाइए, उसकी वीडियो क्लिप बनाइए and send it to your teacher. Till then, take care and please stay with us and do, do not forget to subscribe our channel 4G School for your latest further videos.